नमस्कार दोस्तों, मैं आपका अपना श्रावण CLC Sikar से, मेरे साथ मेरे सीनियर बोटनी के सीनियर फैकल्टी सर्वेश यादव। आज हम लोग इस वीडियो के माध्यम से आप चर्चा करने जा रहे हैं STSE 2022 state level talent search exam 2022 जो टेंथ और ट्वेल्थ क्लास के बच्चों की होती है, उसके VIDEO SOLUTION से पहले आपसे हम चर्चा करने जा रहे हैं। ये एग्जाम आज 18 दिसंबर को हुआ है, एक अच्छा एग्जाम बच्चों का गया। निश्चित रूप से आपने इसकी अच्छी प्रिपरेशन की है। ये एग्जाम मूल रूप से वो बच्चा देता है जो प्री फाउंडेशन का बच्चा होता है। तो आपकी CLC किस प्रकार से प्रिपरेशन कराती है उसकी चर्चा हम कर लेते हैं। Sikar में हम लोग 6, 7, 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन लेते हैं, 11, 12, 13 NEET और JEE और NDA के कोर्सेज लेते हैं। Sikar में अपना खुद का स्कूल है सीबीएसई का, CLC इंटरनेशनल स्कूल, जो 26 जनवरी 2023 बसंत पंचमी से अगले साल के एडमिशन वहां स्टार्ट हो रहे हैं। राजस्थान बोर्ड का स्कूल अपना केवीएम है, कहने की बात ही नहीं है। तो Sikar में हमारा खुद का अपना स्कूल है सीबीएसई का, आरबीएसई का, NEET के लिए, JEE के लिए, NDA के लिए, और कहां से, सिक्स क्लास से। तो आप केवल स्कूल कराना चाहते हो तो आप स्कूल डाल सकते हो। आपको प्री फाउंडेशन कराना है, फाउंडेशन कराना है, टारगेट है तो जुड़ सकते हैं CLC के साथ। इसी के साथ अलवर हमारा खुद का सेटअप है, जहां हमारा खुद का स्कूल है केवीएम, वो राजस्थान बोर्ड का है। वहां 8, 9, 10 प्री फाउंडेशन है, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों कोर्स चलते हैं। कोरोना से पहले आप जानते हैं जयपुर सेंटर था हमारा, कोरोना में उसको हमने पोस्टपोन कर दिया था। तो 26 जनवरी 2023 वही बसंत पंचमी के दिन वापस उसको हम रीलॉन्च कर रहे हैं, रीओपन कर रहे हैं। वहां भी 8, 9, 10 चलेगा प्री फाउंडेशन, 11, 12, 13 NEET और JEE दोनों पे चलेगा। हाँ, Sikar में प्री फाउंडेशन 6, 7, 8, 9, 10 से है, अलवर जयपुर में 8, 9, 10 से। तो जुड़े CLC के साथ, एक अच्छी इंस्टीट्यूट जहां प्रॉपर बच्चों के साथ मेहनत करके जिसने एक पूरे Sikar को पहचान दी, एक व्यवस्थाओं के साथ, इसका अपना खुद का स्टडी मटेरियल, खुद की test series, एक अच्छी योग्य सक्षम टीम, एक सक्षम मैनेजमेंट के साथ एक काम करती है। तो दोस्तों देखें VIDEO SOLUTION STSE 10th class का भी और ट्वेल्थ क्लास का भी, ठीक है डियर। और अगले सेशन के सारे एडमिशन का प्रोसेस हमारा स्टार्ट हो रहा है 26 जनवरी 2023, उसमें बसंत पंचमी है, उस दिन से नए सेशन के एडमिशन स्टार्ट हो जाएंगे। तो आप Sikar आए, विजिट करें, अलवर, जयपुर, Sikar विजिट। हाँ, जयपुर का एड्रेस आप जानते हैं, वो गोपालपुरा बाईपास पे जो पहले हमारा सेंटर था उसके पास ही बिल्डिंग हमने ली है। अलवर सेंटर आप जानते ही हैं, Sikar वेल नोन एड्रेस अपने आप में है। ओके दोस्तों, नमस्कार।
हेलो बच्चों, जय CLC। Myself Kishore Shekhawat, team physics CLC Sikar। और आज हम पेपर सॉल्व करने जा रहे हैं STSE 2022, जिसमें फिजिक्स के क्वेश्चंस हैं 30। पेपर बहुत एवरेज है, सिंपल पेपर है, बहुत इजी पेपर रहा है। और डेफिनेटली जिस जिस भी बच्चे ने साल भर ठीक से मेहनत करी है उसका पेपर का स्कोर ठीक रहना चाहिए। तो आइए हम करते हैं सॉल्व। पहला क्वेश्चन है dimensional formula for the forces, बल का विमीय सूत्र क्या है? तो हम जानते हैं force F is equal to होता है M A, mass into acceleration. तो इसका अपन निकालें डायमेंशनल फॉर्मूला, तो वो क्या होना चाहिए? मास इंटू एक्सेलरेशन। मास का क्या होता है? एम वन, और ये होता है आपका L one T minus two. ठीक है जी, तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा fourth. Okay, next, the resistance R equal to this, Find the percentage error in R, आपको निकालना है आर में परसेंटेज एरर। तो R equal to V by I है, तो ऐसे में जो डेल्टा आर बाई आर जिसको हमको निकालना है परसेंटेज में, तो इसका फॉर्मूला क्या बनेगा, delta V by V plus delta I by I, और इसको अपन 100 से मल्टीप्लाई कर दें तो ये इसकी मैक्सिमम परसेंटेज एरर आपको मिल जाएगी। तो delta V by Y five upon hundred, ये आपका five by hundred plus point two by hundred, point two by ten, और इसको अपन मल्टीप्लाई करें 100 से, 100 को, और जैसे ही 100 को इससे मल्टीप्लाई किया 5, इसको हम ten into ten into point two, two आ गया, फाइव प्लस टू कितना हो जाएगा 7%। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा फोर्थ। ठीक है, नेक्स्ट देखो अगला है, if that resultant force of two forces F and F acting on a particle is F, दो फोर्स हैं और दोनों फोर्स कैसे इक्वल हैं, ये फोर्स आपका F है, ये फोर्स भी F है, दोनों इक्वल हैं और इनका नेट, जो दोनों का नेट फोर्स होता है ये F नेट, ये भी हमको F दे रखा है। तो ऐसे में इन दोनों फोर्स के बीच एंगल थीटा क्या है ये आपको पूछा गया है। तो हम जानते हैं दो इक्वल फोर्स अगर हों तो उनका नेट क्या हुआ करता है, टू एफ और कोस थीटा बाई टू, और ये हमको F दिया हुआ है, नेट कितना दे रखा है हमको F, F से F इसको उड़ा देते हैं, F से उड़ा दिया हम लोगों ने, तो cos theta by two that is one by two. ऐसे में थीटा बाई टू हमारे पास कितना आ जाएगा, थीटा बाई टू हो गया सिक्सटी, और इस कारण से थीटा कितना हो जाएगा sixty into two, one twenty degree, one twenty degree. तो राइट आंसर आपका हो जाएगा third. Okay, next velocity time graph of a moving object represents the area covered is, यानी हमारे पास ये कोई ग्राफ है, ग्राफ किसके बीच में हमने ड्रॉ कर रखा है, वेलोसिटी वर्सेस टाइम। ठीक है, ऐसे में ग्राफ अगर है तो ये इसका एरिया, या मान लीजिएगा या हमने टाइम वर्सेस वेलोसिटी ग्राफ दे रखा है ये वाला, और इसका velocity time curve and time axis, इसके बीच का जो एरिया होता है वो डिस्प्लेसमेंट को रिप्रेजेंट करता है। तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा फोर्थ। नेक्स्ट, ये दे रखा है हमको वेक्टर एक, वेक्टर पी है, इसका आपको निकालना unit vector, that is vector upon its magnitude. तो कितना हुआ देखो, four I cap plus three J cap upon, इसका अपन निकालना मैग्नीट्यूड, फोर का स्क्वायर कितना सिक्सटीन, थ्री का स्क्वायर कितना नाइन, इसका रूट तो सिक्सटीन प्लस नाइन कितना ट्वेंटी फाइव, रूट ऑफ ट्वेंटी फाइव फाइव, तो इसका राइट आंसर कितना हो जाएगा four I K plus three J K by five. Next, यहाँ एक बॉडी है, इसका मास कितना 4 केजी का है, 12 मीटर पर सेकंड से मूव कर रही है, और सेकंड बॉडी कैसी रेस्ट में है, उससे कर रही है कोलिजन। और आफ्टर दिस फर्स्ट बॉडी की स्पीड कितनी हो जा रही है, थर्ड 3 मीटर पर सेकंड। तो आपसे पूछा then the velocity of second body will be, तो आप सीधे सीधे यहाँ conservation of linear momentum apply कर सकते हो, और उसके अकॉर्डिंग है कितना, M one U one plus M two U two is equal to M one V one plus M two V two. तो मास फर्स्ट बॉडी का है कितना, 4, 4 इंटू 12 प्लस मास सेकंड कितना है, 9 into 0 is equal to first body का आफ्टर कोलिजन स्पीड कितना, 3, तो क्या करते हैं हम लोग, 4 into 3 plus 9 into V two, ये वी टू हमको फाइंड करना है। तो ये हो चुका आपका 0, बारह इंटू फोर, ट्वेल्व इंटू फोर कितना, 48, ये आपका है 12, तो 48 minus 12 36, 9 V two is equal to 36, that mean V two is equal to 36 by 9, that is 4 metre पर सेकेंड। तो राइट आंसर इसका हो जाएगा आपका second. During projectile motion horizontal velocity remains constant, क्योंकि हम जानते हैं कि हॉरिजॉन्टल जो प्रोजेक्टाइल है, जो सिंपल जो प्रोजेक्टाइल मोशन होती है, उसमें मान लो अपन ने थीटा एंगल पे किसी बॉडी को थ्रो करा है, ये इसका हो गया यू एक्स, ये हो गया इसका यू वाई, और जो फोर्स किसी बॉडी पे अप्लाई हो यहाँ हो रहा है ग्रेविटेशन फोर्स, वो क्या है, यू वाई का तो ठीक अपोजिट है, from ground to top and top to ground कैसा है, ठीक उसके हेल्पिंग मोड में। तो बट यू एक्स जो है और क्या है एम जी, ये तो किस एंगल पे 90 पे है। अब कोई वेक्टर, दो वेक्टर अगर 90 डिग्री पे हो ना, तो कभी भी एक दूसरे को अफेक्ट नहीं करते हैं। ऐसी स्थिति में यू एक्स आपका कांस्टेंट रहेगा। Next, if the escape speed, we know that escape speed of any body is completely free from the mass of object that is projected या एस्केप्ड, और इसकी वैल्यू कितनी होती है, v is equal to हम लोग लेते हैं two G capital M by R. यहाँ पे जो m और r है किसकी प्रॉपर्टी है, ये उस प्लानेट की प्रॉपर्टीज हैं जिससे किसी बॉडी को अपन ने एस्केप किया है। तो वो जो बॉडी जिसको अपन एस्केप कर रखा है उसके मास पे, उसके एंगल पे, उसके डेंसिटी पे, उसके नेचर पे, किससे बना, उन सब पे डिपेंड नहीं करता है, वो जिससे हमने इसको प्रोजेक्ट करा है उसके प्रॉपर्टीज पे डिपेंड करता है। ओके, तो इसका जो राइट आंसर आपका रहा वो रहा nth पावर, तो पावर कितनी है इसकी, 0। Next, give the value of acceleration due to gravity at a height of r from earth surface. तो हमको निकालना है g, कहां पे, h हाइट पे, G M by R plus H होता है, तो r प्लस r इसका square, that mean G M by four R square, और ये हो गया आपका g बाई फोर, क्योंकि g सरफेस कितना होता है, that is G M by R square. तो सरफेस की जो सोल्यूशन है वैल्यू उसका वन बाई फोर्थ पार्ट इसका रह जाएगा, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा फोर्थ।
Next, force 40 newton displaces body in its direction, in its direction. तो F आपको दे रखा है 40 न्यूटन, डिस्प्लेसमेंट हमारे पास कितना है 30 सेंटीमीटर, दैट मीन 0.3 मीटर, एंगल कितना थीटा आपका 0 डिग्री, सेम डायरेक्शन में है इसलिए, और वर्क डन कितना होता है फोर्स इंटू डिस्प्लेसमेंट, उसका डॉट प्रोडक्ट, तो F into D cos theta. ठीक है जी, अब इसको अपन सॉल्व करेंगे तो 14 इंटू कितना 0.3, कॉस 0 कितना हो गया 1, तो ये 4.2 जूल इसका आंसर बन जाएगा। Okay, next, correct relation between coefficient of linear expansion and coefficient of volume expansion. तो हम जानते हैं जो कोएफिशिएंट ऑफ वॉल्यूम एक्सपेंशन को अपन गामा लिखते हैं, that is three times of, three times of, three times of, okay, तो हम जानते हैं, सॉरी, तो अगला क्वेश्चन है, next question, correct relation between coefficient of linear expansion A and coefficient of volume expansion B. तो हमें पूछा है रेखीय प्रसार गुणांक और जो आयतन प्रसार गुणांक होता है उसका रिलेशन क्या है। तो गामा इज इक्वल टू होता है 3 अल्फा। ठीक है, यहाँ इसको ए और बी माना गया, कोई इश्यू नहीं है, तो इसको अपन चाहें तो बी इज इक्वल टू कितना थ्री ए बी लिख सकते हैं as per condition of question. तो इसका राइट आंसर आपका हो जाएगा second. Next, if the if the expansion of an ideal gas the temperature is kept constant in process. तो अगर किसी प्रोसेस में टेम्परेचर कांस्टेंट होता है तो हम जानते हैं कि जो इंटरनल एनर्जी का चेंज होता है वो होता है म्यू सीवी डेल्टा टी। अब अगर डेल्टा टी और म्यू या सिंपल अपन देखें इसकी जो एब्सोल्यूट वैल्यू होती है, निरपेक्ष जो मान होता है वो होता है म्यू इंटू सीवी टी। जब टी कांस्टेंट है तो यू भी क्या रहेगी, कांस्टेंट, तो ऐसे में remains constant. Next, the mean position of simple harmonic motion it will be in the mean position. तो मीन पोजीशन जो हुआ करता है, जैसे किसी अपन ने ऑसिलेटर को फ्री कराया है सिंपल पेंडुलम को, ये इसकी होती है मीन पोजीशन। इस मीन पोजीशन पे इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या होती है, मैक्सिमम, और पोटेंशियल एनर्जी जो होती है वो होती है मिनिमम। ये इसकी खासियत होती है। और इसको अपन कहते हैं एक्सट्रीम पोजीशन। इस एक्सट्रीम पे क्या होता है, पोटेंशियल मैक्सिमम, स्पीड होता है मिनिमम, और पोटेंशियल के स्पीड के मिनिमम होने से यहाँ इसकी काइनेटिक एनर्जी क्या हो जाएगी, मिनिमम, और पोटेंशियल होगी इसकी मैक्सिमम। तो इसका राइट आंसर क्या रहेगा, potential energy minimum, kinetic energy maximum. ठीक है, इससे पहले वाले में आंसर आपका ठीक है।
Next, which one of the following expression represents force oscillation? Force oscillation में क्या होता है कि जो डैम्प्ड ऑसिलेशन होते हैं उस पर हम एक पीरियोडिक फोर्स बाहर से अप्लाई करते हैं। तो पीरियोडिक फोर्स, फोर्स इसमें ओनली है कौन सा, ये एफ। तो पीरियोडिक फोर्स के अप्लाई करने से जो डैम्प्ड ऑसिलेशन होते हैं उनकी फ्रीक्वेंसी आपकी रीगेन हो जाती है और वो एक कांस्टेंट फ्रीक्वेंसी से मोशन करना शुरू कर देता है। तो इसका आंसर आपका हो जाएगा fourth. Next, if the magnitude of the electric field at a dipole at a point at a distance r on the axis due to a given dipole. Question ये कहना चाह रहा है एक डायपोल है माइनस का क्यू प्लस का क्यू और इसके सेंटर से ये एक्सियल डिस्टेंस आर पे इलेक्ट्रिक फील्ड ई है, तो सेम डिस्टेंस पे हमको इक्वेटर पे पूछा है कि इसका ई डैश कितना होगा। तो हम जानते हैं ई डैश कितना, ई बाई टू होता है, ई बाई टू, इसका आंसर आपका फर्स्ट हो जाएगा। आपको यहाँ पूछा है wrong statement for a conductor. Conductor के लिए रॉन्ग स्टेटमेंट क्या होता है? कंडक्टर में होता है क्या है, कंडक्टर में जितना चार्ज देंगे सरफेस पे जाएगा। इसका पूरा वॉल्यूम कैसा होता है, कांस्टेंट वॉल्यूम पे, वी कांस्टेंट वॉल्यूम पे होता है। तो चार्ज पूरा सरफेस पे है, वी इसका टोटल कांस्टेंट है अंदर या इसके सरफेस पर, और इसके इनसाइड इलेक्ट्रिक फील्ड कितना होता है, जीरो। पर कब होता है, ड्यूरिंग इलेक्ट्रोस्टैटिक इक्विलिब्रियम कंडीशन, जो इसकी स्थिर वैद्युत साम्यावस्था होती है उस कंडीशन में इसका ई है वो जीरो होता है। तो आपसे पूछा इलेक्ट्रिक पोटेंशियल इज कांस्टेंट, बिल्कुल ठीक है। Electric field at the surface of conductor is normal to the surface, बिल्कुल ठीक है, क्योंकि ये होता है आपका इक्विपोटेंशियल सरफेस भी होती है, इसके सरफेस समविभव भी हुआ करता है, तो ये भी ठीक है। Total charge reside inside the conductor, ये गलत है। कहां आवेश, आवेश कहां होता है, सरफेस पे होता है, इसका इनसाइड द कंडक्टर नहीं होता। Electric field inside the conductor is zero, ये बिल्कुल आपका ठीक है। तो इसका आपको पूछा है रॉन्ग, तो इसका सही आंसर क्या आ जाएगा, third. The graph between an electric field and distance are due to uniformly charged infinite plane sheet. जो प्लेन शीट हुआ करता है उस प्लेन शीट का जो नियरिंग पॉइंट होता है इसका इलेक्ट्रिक फील्ड होता है कितना, sigma by two epsilon naught, and it is completely free from distance. It mean E just depends on the zero power of distance, और ऐसे में ई कांस्टेंट होगा तो इसका आंसर आपका सेकंड हो जाएगा। Next, formula of energy stored in capacitor, ये भी सही है, ये भी सही है, ये सब सही है, all of this done. Next, if on a resistor there are four colours, आपको दे रखे हैं इसमें orange, blue, yellow and gold, ये इसका ऑर्डर दे रखा है, और इससे हमको पूछा है कि इसका कार्बन रेजिस्टर का रेजिस्टेंस कितना होगा, आर। तो इसमें हमको केवल इनके कलर कोड से रेजिस्टेंस बनाना होता है। तो हम जानते हैं इसमें कि B B Roy, B B Roy, Great Britain, very good wife, और इनके जो सिग्निफिकेंट नंबर होते हैं हम जानते हैं, तीन, ये चार आपका पांच, ये छह, सात, आठ और ये नौ। तो देखिए रेजिस्टेंस ऑरेंज का हमारे पास कितना है, थ्री, थ्री, ब्लू का है आपका सिक्स, तो थ्री थर्टी सिक्स इंटू टेन की पावर, येलो कितना हुआ four, plus minus gold, gold की जो आपकी टॉलरेंस है कितनी, प्लस माइनस फाइव परसेंट हुआ करती है, plus minus plus minus five percent, तो ये इसका आंसर आपका हो जाएगा। तो thirty six into ten to power four and tolerance is five percent. Done. Next, a galvanometer can be converted into a voltmeter by connecting high resistance in series. Okay, so by connecting high resistance in series is right answer. Next, the temperature at which ferromagnetic becomes paramagnetic substance is called. तो वह ताप जिस पर क्या होता है, लोह चुंबकीय पदार्थ अनुचुंबकीय में बदल जाते हैं, उनको हम कहते हैं क्यूरी टेम्परेचर। जिस पर फेरोमैग्नेटिक सब्सटेंस कन्वर्ट होते हैं किसमें, पैरामैग्नेटिक में, उसको हम कहते हैं Curie temperature. Next, Lenz law is based on energy conservation. Frequency of electric current of alternating current, इसमें आपको फ्रीक्वेंसी पूछा, ये क्या है, ओमेगा, तो इससे फ्रीक्वेंसी हमारे पास कितनी आएगी, ओमेगा बाई टू पाई। तो इसको सॉल्व करें तो 120 पाई अपॉन कितना, टू पाई, पाई से pi cancel, 120 by two, sixty hertz is right answer. Next, among the following which electromagnetic wave have the wavelength range of this to this. तो ये रेंज तो कहाँ होती है, विजिबल लाइट होती है, उसी को अपन प्रकाश कहते हैं। तो ये एक तरह से लाइट वेव्स हैं, बाकी एक्सरे हैं, गामा रेज हैं, ये तो बिल्कुल डिफरेंट होती हैं। The radius of curvature of a concave mirror is this focal length. तो फोकस लेंथ जो लेंस की, सॉरी फोकस लेंथ ऑफ जो लेंस और जो मिरर अपन पढ़ते हैं, तो दोनों का बिल्कुल डिफरेंट होता है। आपको पूछा focus length of mirror, that is R by two, where R is radius of curvature which is 14 centimeter by 2, it means 7 centimeter is focus length of mirror. So next question, which the, when the angle of incidence on a material is 60 degree, the reflected light is completely polarized. The velocity of the refracted ray inside the material is. तो आपको पूछा है कि अगर 60 डिग्री पे किसी रे को अपन करें इंसिडेंट और उस केस में कंप्लीटली पोलराइज्ड लाइट है कौन सी, रिफ्लेक्टेड, तो यहाँ जो एंगल ऑफ इंसिडेंस होता है उसको हम कहते हैं पोलराइजिंग एंगल, उससे पर निकालते हैं इसका रिफ्रैक्टिव इंडेक्स। तो हमको पूछा है मीडियम में इसकी कितनी वेलोसिटी होगी, तो v इक्वल टू होता है c बाई म्यू, ठीक है जी, c बाई म्यू यहाँ होता है कितना, टेन I P, I P यहाँ पे है एंगल ऑफ पोलराइजिंग, वो क्या होता है, इस आपतन कोण को हम क्या करते हैं, तो यह three into ten to power eight metre per second और ten I P ten sixty metre मतलब रूट थ्री, इसको सॉल्व करेंगे तो क्या हो गया, root three into ten to power eight metre per second. तो इसका आंसर आपका हो जाएगा root three into ten to power eight, ठीक है। Next, The de Broglie wavelength associated with an electron, okay, तो इलेक्ट्रॉन से जो रिलेटेड होती है डी ब्रोगली वेवलेंथ वो होता है 12.27 अपॉन रूट ऑफ एक्सेलरेटिंग पोटेंशियल, और उसका वैल्यू हमारे पास कितना है 81, इसका रूट कितना हुआ 9, तो ये बारह पॉइंट, बारह पॉइंट दो सात अपॉन नाइन एंगस्ट्रॉम, इसको सॉल्व करेंगे तो ये आपका 1.36 एंगस्ट्रॉम आएगा, जिसको कन्वर्ट करेंगे तो नैनोमीटर में आपकी वैल्यू ये बन जाएगी। Next, volume of a nucleus is proportional to, तो किसी न्यूक्लियस का जो रेडियस होता है वो होता है proportional to cube root of mass number, जबकि वॉल्यूम कितना होता है प्रोपोर्शनल टू होता है रेडियस की पावर 3। अब इसकी पावर क्यूब अपन इसका क्यूब करेंगे तो ये किसके प्रोपोर्शनल बन जाएगा, ठीक मास नंबर के, तो इसका आंसर आपका हो जाएगा third. Next, the total energy of electron, electron की ग्राउंड स्टेट में एनर्जी कितनी दे रखी है अपन टोटल ये, तो हम जानते हैं जो काइनेटिक एनर्जी हुआ करती है वो होती है नेगेटिव ऑफ टोटल एनर्जी, इसका ठीक नेगेटिव तो प्लस में, ये तो ठीक है। और जो पोटेंशियल होती है वो होती है just double of total energy, इसका ठीक डबल माइनस का 27.2, तो आंसर आपका सेकंड। तो नेक्स्ट क्वेश्चन आपका है, लास्ट क्वेश्चन आपका है, the combination of gates in the figure is equivalent to, तो यहाँ इनपुट कितने ए और बी हैं साहब, तो इनपुट ए और बी देने पे यहाँ आपको मिलने जा रहा है ए प्लस बी, ये और गेट का इक्विवेलेंट होता है। अब ये है नॉट गेट, तो फिर इसका इनपुट होके जो आउटपुट आपको मिलने जा रहा है वो है ए प्लस बी का बार। ये फिर नॉट गेट है, इसका इनपुट होगा ए प्लस बी बार, तो हमें यहाँ आउटपुट मिलने जा रहा है ए प्लस बी का double bar, that mean A plus B. तो ये जो किसका एक आउटपुट होता करता है और गेट का, तो इसका राइट आंसर हो जाएगा आपका फोर्थ। ओके, तो now finish the solution. Okay, thank you, जय CLC.
Hello friends, myself Nadeem, team chemistry. आज मैं आपके सामने डिस्कस करूंगा सॉल्यूशन STSE 2022 जो 18 दिसंबर को हेल्ड हुआ था। इसमें मैं आपको फिजिकल के और इनऑर्गेनिक केमिस्ट्री के पार्ट कुछ डिस्कस करने वाला हूं, ठीक है। तो फर्स्ट क्वेश्चन में the value of radius of first orbit of helium plus, तो रेडियस का क्या फॉर्मूला होता है, r equal to 0.529 n square by z। अच्छा, ये यहां पे हमने रखा है एंगस्ट्रॉम में, तो रख लो 0.529 n स्क्वायर बाई z की वैल्यू हीलियम के लिए 2, और इसकी जगह अपन रख सकते हैं चूंकि फर्स्ट ऑर्बिट बोला है तो 1 का स्क्वायर, ये आएगा किसमें, एंगस्ट्रॉम में। इसका हाफ हो गया 26 के आसपास। अब आपका आ रहा है एंगस्ट्रॉम में, आंसर किसमें दिया है, पिकोमीटर में। तो एंगस्ट्रॉम और पिकोमीटर में 100 का फर्क होता है, तो चेंज करोगे आप तो आंसर कौन सा हो जाएगा, 26.45। यस, नेक्स्ट देखते हैं।
Next question, orbital having quantum number n equal to 3। n equal to 3 का मतलब ये तो शेल कितना हो गया 3, और l इक्वल टू 2 है तो आप जानते हो 0 1 2, ये किसके लिए होता है एस पी डी, तो आंसर क्या आ जाएगा थ्री डी, थ्री डी हो गया। Next, the formula of compound form by aluminium and sulphur is. तो एल्यूमिनियम पे वैसे चार्ज, बेसिक चार्ज कितना होता है प्लस थ्री, एस पे कितना होता है माइनस टू, वैलेंसी आप कर सकते हो, ये इधर आया ये इधर आ गया, आंसर कौन सा हो जाएगा A L two S three, ठीक है। Next question, the shape of N H three molecule is. N H three molecule में क्या होता है, एक तो लोन पेयर होता है और 3 क्या होते हैं बॉन्ड पेयर होते हैं, 3 बॉन्ड पेयर एच, एक तो लोन पेयर हो गया और 3 क्या हो गया बॉन्ड पेयर। एक लोन पेयर और 3 बॉन्ड पेयर कैसा दिखता है ट्राइगोनल पिरामिडल, तो आंसर कौन सा हो जाएगा third. Next, which of the following overlapping is required for pi bond. तो पाई बॉन्ड कैसे बनता है, कोलैटरल ओवरलैप ऑफ पी और डी, तो यहाँ पे डी तो खैर है नहीं, पी पी के कोलैटरल ओवरलैप से बनता है, बाकी एस तो हमेशा क्या बनाता है सिग्मा बॉन्ड ही बनाता है।
नमस्कार दोस्तों, मैं अभिषेक मिश्रा, टीम CLC. आज हम लोग बात करेंगे STSE solution की। CLC कोचिंग जिसको आप जानते हो, बहुत फेमस चेहरा, और जो NEET, IIT, NDA इसकी कोचिंग कराती है। 6 अप्रैल 2023 को बैच स्टार्ट होगा और एक बहुत खुशी की बात, जयपुर में हमारी कोचिंग स्टार्ट होने जा रही है और बड़े पैमाने पे बात होगी। और आज बात हो रही है क्वेश्चन नंबर, कुछ अपने ऑर्गेनिक के क्वेश्चन कराएँगे, कुछ इनऑर्गेनिक के, जैसे 36 नंबर, 36 नंबर क्वेश्चन है, इनऑर्गेनिक क्वेश्चन है, एल आई टू, मतलब एटॉमिक नंबर कितना हो गया 6। बाबा B A B A triple B triple A, ठीक है डियर, 6 है, दो दो बढ़ते जाते हैं, 2 2 2। बॉन्ड ऑर्डर जो होता है bonding minus anti bonding by 2। तो बाबा, बाबा में बी में कितने हैं, 6, 4, और 4 में से क्या है 2 अपॉन 2, 2 बाई 2 क्या हो गया 1, ठीक है, तो इसका आंसर क्या हो जाएगा 1, ठीक है।
नेक्स्ट के टू एम फोर, एक शानदार क्वेश्चन ऑक्सीडेशन नंबर का है। K two into one plus M N plus four into minus two, oxygen का माइनस टू हो गया, इक्वल टू जीरो, तो two plus M N minus eight equal to zero, M N equal to क्या आ गया, प्लस सिक्स। बोलिए भाई, ठीक है। नेक्स्ट बात, बोरेक्स, बोरेक्स का फॉर्मूला सीधे है N A two B four O seven dot ten S two O, ठीक है। नेक्स्ट बात करते हैं आईयूपीएसी नेम। सिंपल सा क्वेश्चन, एनसीईआरटी का फर्स्ट पेज जहां से ऑर्गेनिक शुरू होती है वहां का ये क्वेश्चन है, इसी टाइप का है, बस वहां एक डबल बॉन्ड यहां है, कॉर्नर पे ट्रिपल बॉन्ड है। यहां पे बात करते देखो, इसकी पहले कर लेते हैं अपने नंबरिंग 1 2 3 4 5। एक बात, अगर जो double bond triple bond same number पे है तो नंबरिंग डबल बॉन्ड पे, अदरवाइज जो नजदीक है वहां से नंबरिंग करेंगे, ठीक है। पेंट 1 इन और 3 आइन, ये तो इसका सही आंसर है, ये इसका सही आंसर, लेकिन ऑप्शन में इस टाइप का नहीं है, ये रियल में ई हटना चाहिए, लेकिन दे रखा है तो अपने आंसर जो अपना Best है वही आंसर करके अपने को आगे बढ़ना है। तो आंसर क्या हो जाएगा, फर्स्ट, ठीक है dear. CC bond length, CC benzene में पूछ रहा है, क्या पूछ रहा है, बेंजीन। तो ये देखो सिंपल अगर बात करना तो सिंगल बॉन्ड की क्या होती है 1.54 और डबल बॉन्ड की 1.34। रेजोनेंस हो गया तो अपने एग्जैक्ट नहीं लेकिन इतना आप कह सकते हैं 1.34 1.54 के बीच, आपको याद भी होगा। तो इसमें 1.34 1.54 के बीच में कौन सा है, यही है 1.139, ठीक है। तो आंसर क्या हो जाएगा, थर्ड।
द वैल्यू ऑफ पैकिंग फ्रैक्शन, आप जानते हो सिंपल क्यूबिक दिया हुआ है। सिंपल क्यूबिक में एटम्स कहाँ होते हैं? Only at the corner of cube. तो पैकिंग फ्रैक्शन परसेंटेज अगर है तो ये कितना आ जाएगा? Four by three pi r cube into Z की वैल्यू कितनी आ जाएगी? One for simple cubic divided by a cube, divided by a cube, और ए की वैल्यू किसके बराबर होती है इसका? टू आर। तो यहाँ पे आ जाएगा टू आर का क्यूब इंटू हंड्रेड, तो ये किसके बराबर होता है? Fifty two point four percent. Next, which of the following compound show Frenkel defect. तो ये बाकी देखो सारे हाई कोऑर्डिनेशन नंबर वाले हैं, और फ्रैंकल डिफेक्ट जनरली कौन शो करता है? जिनका कोऑर्डिनेशन नंबर क्या होता है? लो होता है। तो आंसर कौन सा आ जाएगा अपना? Z N S.
नेक्स्ट, रेट लॉ दिया ही हुआ है, तो रेट लॉ में आप जानते हो कि जो sum of power of concentration term होता है या पार्शियल प्रेशर टर्म, वही क्या होता है, ऑर्डर ऑफ रिएक्शन। तो देखो यहाँ पे दिया है थ्री बाई टू और इधर कितना हो जाएगा प्लस वन बाई टू, तो आंसर कितना आ जाएगा, टू आ जाएगा, थर्ड हो गया। Which of the following metal is refined by zone? Zone refining किसके लिए होता है, सिलिकॉन और जर्मेनियम। तो ये आंसर कौन सा हो जाएगा इसका, फोर, सीधे सीधे ही है। Next, among the following compound having square planar structure, square planar किसका आएगा, XeF4 का। कैसे, देखो Xe, ये दो लोन पेयर हो गए ऐसे, और इधर सारा क्या हो गया, F हो गया। तो स्ट्रक्चर कैसा लग रहा है, स्क्वायर प्लानर, ठीक है। Which of the, the an example of didentate, didentate ligand, didentate ligand कौन सा है, ये वाला है। कैसे, C double bond O O negative, C double bond O O negative, तो मेटल के साथ कोई है तो ऐसे ही बनाए, तो दो डोनेट कर रहा है ना यहाँ पे, तो डाइडेंटेट लिगेंड हो गया। नेक्स्ट, आईयूपीएसी नेम ऑफ, तो इधर कैसे करते हैं, पोटेशियम ट्राईऑक्सलेटो, नेगेटिव वाले में ओ लगाते हैं ना, और बाकी इसका चार्ज कितना आएगा, क्रोमियम, इसका चार्ज आएगा थर्ड, तो ऐसा कहां पे, potassium trioxalato, potassium trioxalato chromate third. Next, number of unpaired electron square planar, square planar, तो इसका हाइब्रिडाइजेशन क्या होता है, dsp2, ठीक है। और प्लेटिनम में स्क्वायर प्लेनर जब होता है तो सारे क्या हो जाते हैं, स्ट्रॉन्ग फील्ड लिगेंड भी है तो सारे पेयर अप हो जाएंगे, पेयर अप हो जाएंगे तो उसमें नंबर ऑफ अनपेयर्ड इलेक्ट्रॉन कितना आएगा, जीरो।
The compound having highest boiling point, boiling point देखने के लिए क्या करते हैं, हाइड्रोजन बॉन्डिंग, और अगर मॉलिक्यूलर वेट सेम है तब हम क्या देखते हैं, ब्रांच। यहां पहले डायरेक्ट देखो, ये इसमें दो में आपका क्या है, हाइड्रोजन बॉन्डिंग। अब मॉलिक्यूलर वेट, मॉलिक्यूलर वेट किसकी अधिक है, सेकंड की, तो आंसर क्या हो जाएगा, पेंटेन। हाँ ये कंफ्यूजन मत करना कि इसमें ब्रांच लगा दो, ठीक है डियर। तो हाइड्रोजन बॉन्डिंग दोनों में है और इसका मॉलिक्यूलर वेट अधिक है, तो क्या हो गया आंसर, सेकंड, ठीक है। तो आपको जो बात हमने बताई, मेन मेन बात, 6 अप्रैल 2023 यहां अपना बैच लॉन्च होगा, आईआईटी, NEET, NDA, ठीक है। और एक खुशखबरी की बात, जयपुर में लॉन्च हो रहा है CLC, ठीक है। चलिए आगे बात करते हैं। ये है एचबीआर, याद करो ईथर में एक ही रिएक्शन थी एचआई वाली, वही है। तो जो बड़े वाले का अल्कोहल, छोटे वाले का हैलाइड, बशर्ते ध्यान रखना है ओ से टर्सरी बेंजिल या उससे अधिक स्टेबल वाला मामला ना रहे। तो इसका सीधे इसका क्या बन जाएगा, OH, और इसके साथ क्या लग जाएगा, Br। सीधी बात है।
ठीक है, next Gattermann Koch reaction, Gattermann benzene CO plus HCl, तो CO प्लस HCl क्या हो जाएगा, HCOCl, AlCl3, ये निकल गया, HCO प्लस फॉर्मिल कार्बोकेटाइन बना, और यही सीधे किस पर लग जाएगा, बेंजीन पे। तो ये कौन सी, अब ये पूछा है, इसमें नाम रिएक्शन तो दे दी, इसने पूछा है नाम गाटरमान कोच, ईटार जानते हो, बेंजीन CrO2Cl2 वाली बात थी। क्लेमेंसन ZnHgHCl होता है COCH2 में, Stephen RCN SnCl2 plus HCl hydrolysis करोगे RCHO, तो ये कौन सी रिएक्शन है, गाटरमान। ठीक है, which of the following compounds हो, कितनी बार बात करी गई कि जब सबसे बेसिक क्वेश्चन आएगा तो एल्डोल जो अल्फा हाइड्रोजन देगा, कैनिजारो जो अल्फा हाइड्रोजन नहीं होगा, हाँ कीटोन नहीं देता है, ठीक है, तो कीटोन तो चाहे अल्फा हाइड्रोजन हो चाहे ना हो नहीं देगा, क्लियर। यहां अल्फा हाइड्रोजन है CH3CHO, इसमें भी अल्फा हाइड्रोजन है, बेंजल्डिहाइड कोई अल्फा हाइड्रोजन नहीं है, ये कैनिजारो रिएक्शन देगा। और एक बात, एक और जो एल्डोल कैनिजारो दोनों देता है, अगर थोड़ा सा टफ बनाते तब ऐसी बात करता, लेकिन ऐसा कुछ किया नहीं है, ये एल्डोल और कैनिजारो दोनों देता है। खैर ऐसा कुछ पूछा नहीं आपको, सिंपल की कहानी है। Next N N di methyl methanamine, ये देखो एन डाई मिथाइल मिथेनेमिन कौन सा है, NH2 है तो 1 डिग्री, NH है तो 2 डिग्री, एन है तो 3 डिग्री है। कौन सा एमीन है, 3 डिग्री, मतलब टर्सरी एमीन। Clear dear. Hinsberg reagent, सीधे एनसीईआरटी क्या करता है ये, 1 डिग्री 2 डिग्री 3 डिग्री एमीन को डिस्टिंग्विश करता है, लेकिन इसमें तो simple Hinsberg reagent C six H five S O two C L. अच्छा एक बात और बताओ, इन दिनों किसका कौन सा यूज करते हैं, इसको यूज करते हैं, लेकिन इतना कुछ आपसे पूछा नहीं, आपसे सिंपल सिंपल सी कहानी आपसे पूछी है, आंसर हो गया second. Next disease vitamin D, vitamin NCERT से सीधे कौन सा होता है, धूप नहीं लोगे तो हड्डियों वाला रोग, मतलब कौन सा है, रिकेट, कहां है ये, इसलिए धूप लेना जरूरी है। आगे आ जाओ, डीएनए आरएनए, हाँ डीएनए आरएनए में जो 5 डिफरेंशिएट होते हैं उसमें यूरेसिल थाइमिन का मामला होता है, तो इसमें थाइमिन यूरेसिल हो गया, ठीक है। नियोप्रीन, नियोप्रीन का monomer chloroprene, C H two double bond C C L C H double bond C H two, इसी को पॉलीमराइज करते हैं तो क्या हो जाता है, नहीं, अब इसका नाम दे रखा है तो 1 2 3 4 2 chloro 1 3 butadiene, answer क्या हो जाएगा फर्स्ट, ठीक है।
क्लियर? कंडेंसेशन पॉलीमर, नायलॉन जानते हैं, नायलॉन सिक्स सिक्स, उसमें दोनों। तो कंडेंसेशन पॉलीमर, कंडेंसेशन मतलब जिसमें कोई छोटा मॉलिक्यूल निकले, H two O, R O H, S C L, इस टाइप के मामला हो। लेकिन इसमें टेफ्लॉन, टेफ्लॉन में एक बात और, कौन फुल्ली फ्लोरिनेटेड टेफ्लॉन, ठीक है। नेक्स्ट डेक्रॉन, इसमें भी निकलेगा छोटा मॉलिक्यूल। 59 S N two, S N two steric hindrance, benzene के ऊपर सील, ना तो ये एस एन वन देगा ना तो एस एन टू, ये तो देगा ही नहीं, ना तो एस एन वन देगा ना ही एस एन टू, इसका तो कहानी। स्टेरिक हिंड्रेंस, सबसे कम स्टेरिक हिंड्रेंस 4, यही तो है। तो आंसर क्या हो जाएगा 4। जितना कम स्टेरिक हिंड्रेंस होगा एस एन टू रिएक्शन की रेट उतनी ही अधिक होगी। अब लास्ट क्वेश्चन, ठीक है, लास्ट क्वेश्चन तब चलते हैं। अल्कोहल डीनेचर्ड, याद करो डीनेचर्ड के लिए उसमें क्या मिलाते हैं, एनसीईआरटी की भी लाइन है, सबसे नीचे आ जाओ ट्वेल्थ में, जो एक जहां पे मेथेनॉल और एथेनॉल बनाया वहीं लास्ट लाइन लिखी है कि CuSO4 और क्या यूज करते हैं, पिरिडीन। CuSO4 जिससे स्मेल आएगी, कलर आएगा, और पिरिडीन जिससे स्मेल, समझ गए। तो स्मेल आएगी तो इसको आदमी इतना ज्यादा, अ, स्मेल आएगी कि वो पी नहीं सकता। तो यहां CuSO4 प्लस पिरिडीन नहीं दिया, केवल सिंपल क्या दिया है, पिरिडीन, ठीक है डियर। तो आराम से इसको वीडियो पॉज करके आराम से देखना सोल्यूशन, ठीक है।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं Sarvesh Kumar Yadav, botany faculty team CLC। तो आज हम स्टेट टैलेंट सर्च एग्जाम जो ट्वेल्थ लेवल पे कंडक्ट करवाया गया है 18 दिसंबर 2022 को, तो उसमें बायोलॉजी के जो क्वेश्चंस हैं उनका सॉल्यूशन मैं करवाने जा रहा हूं। ओके, तो एक एक करके सारे क्वेश्चंस को एक बार अपन डिस्कस करते हैं। बिल्कुल अच्छा पेपर है अकॉर्डिंग टू एनसीईआरटी और बहुत ही सिंपल और बिल्कुल अच्छे क्वेश्चन पूछे गए हैं। तो स्टार्ट करें। Question number 61, who suggested that the binomial system of the nomenclature? तो बाइनोमियल सिस्टम जो था नोमेनक्लेचर को किसने सजेस्ट किया था? बिल्कुल स्ट्रेट फॉरवर्ड क्वेश्चन है। तो बाइनोमियल नोमेनक्लेचर किसने सजेस्ट किया था? कैरोलस लीनियस, जिसको अपन बोल देते हैं father of taxonomy. Okay, next question, respiratory roots are found. Respiratory roots जिनको अपन बोल देते हैं न्यूमेटोफोर्स, ये किसमें पाई जाती हैं? बिल्कुल सिंपल है, जैसा कि आप जानते हो कुछ प्लांट्स होते हैं लाइक राइजोफोरा। ये जो प्लांट्स हैं राइजोफोरा, ये प्रेजेंट होते हैं मार्सी एरिया में, स्वाम्पी एरिया, जहां पर दलदल होती है और वहां साल्ट कंसंट्रेशन भी ज्यादा है, तो सो दे आर हेलोफाइट्स। अब ये जहां पर पाए जाते हैं वहां उस दलदल भाग में O2 की होती है कमी। ओके बच्चा, O2 की डेफिशिएंसी होती है, O2 कम पाई जाती हैं। तो इनमें जो नॉर्मल जो रूट्स हैं, टैप रूट होती हैं, तो ये क्या करते हैं, ऑक्सीजन को ऑब्टेन करने के लिए अपनी टैप रूट, रूट में मॉडिफिकेशन कर लेते हैं। और मॉडिफिकेशन कुछ इस प्रकार से होता है, ये रूट ऊपर की ओर बोले तो upward out the soil grow करना स्टार्ट कर देती हैं। तो ऐसे बहुत सारी जो है टैप रूट मॉडिफाई होके इन रूट्स का निर्माण करेंगी, फॉर्मेशन करेंगी। इनको बोल देते हैं अपन न्यूमेटोफोर्स। These are respiratory roots. और ये जो रेस्पिरेटरी रूट है ये बाहर की तरफ आ जाती हैं अपवर्ड मूवमेंट करके। अब इनकी रूट्स में पाए जाते हैं न्यूमेट न्यूमेटोफोर्स, जिन्हें लेंटिसेल्स भी बोलते हैं। उनकी सहायता से क्या होगा, ये ऑक्सीजन को क्या कर लेंगे, रिसीव कर लेते हैं। ओके, तो यहाँ सीधा सा एग्जाम्पल पूछा है कि ये किस में पाए जाते हैं, तो अपना आंसर भी हो गया और कॉन्सेप्ट भी हो गया। आंसर होगा Rhizophora. Next question, National Botanical Research Institute NBRI, ये डाइवर्सिटी का क्वेश्चन है। ये कहां प्रेजेंट है, कहां सिचुएटेड है? बिल्कुल एनसीईआरटी में दिया एग्जांपल। ये कहां है? इंडिया में है, और इंडिया में कहां? लखनऊ में। Next question, where Casparian strips are found. जो कैस्पेरियन पट्टिकाएं होती हैं, जो कैस्पेरियन स्ट्रिप्स हैं, वो कहां पाई जाती है? सिंपल सा पूछा है, तो बहुत इंपॉर्टेंट कॉन्सेप्ट है बेटा ये। ये पाई जाती है किसमें? रूट में। और रूट में भी कहां पाई जाती है ये? एंडोडर्मिस। जो एंडोडर्मल सेल्स हैं उनकी सेल वॉल के अंदर सुबेरिन का हो जाता है डिपोजिशन, और उन्हीं को बोल देते हैं अपन कैस्पेरियन स्ट्रिप्स, जो चेक पॉइंट का काम करती हैं। याद आया? जहां पर एपोप्लास्ट जो है वो सिम्प्लास्ट में कन्वर्ट हो जाता है, तो यहाँ पर ये चेक पॉइंट का काम करेंगे और बहुत इंपॉर्टेंट करेक्टर होता है। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा, किसमें मिलेंगी? एंडोडर्मिस। नेक्स्ट क्वेश्चन पे चलते हैं। In which stage of meiosis first exchange of genetic material takes place. तो मियोसिस फर्स्ट जो है बेटा आप सभी जानते हो, उसके अंदर प्रोफेज फर्स्ट, प्रोफेज फर्स्ट के अंदर फाइव सब स्टेजेस होती हैं, leptotene, zygotene, pachytene, diplotene and diakinesis. अलग अलग स्टेप, सब स्टेप हो गई, इनकी अलग अलग क्या है कैरेक्टर्स है, जहां से जनरली क्वेश्चंस आते रहते हैं। अब इसने पूछा जेनेटिक मटेरियल जो है उसका एक्सचेंज, तो सिंपल सी बात होगी, क्रॉसिंग ओवर की बात कर रहे हैं, क्रॉसिंग ओवर और रिकॉम्बिनेशन। तो रिकॉम्बिनेशन कौन सी सब स्टेज में होता है? मियोसिस फर्स्ट में, प्रोफेज फर्स्ट की कौन सी सब स्टेज? पैकाइटीन। बहुत इंपॉर्टेंट, अक्सर एग्जाम में क्वेश्चन आता रहता है। तो यहां पर आंसर हो जाएगा अपना pachytene. Okay, next question, the primary acceptor of CO2 in Hatch and Slack pathway. अच्छा क्वेश्चन है, स्मार्ट क्वेश्चन है बेटा। हैच एंड स्लैक पाथवे किसको बोलते हैं अपन? सी फोर पाथवे को।
And you all know C four pathway किसका करेक्टर है बेटा? सी फोर प्लांट्स का। तो जो सी फोर पाथवे है उसमें जो प्राइमरी सी ओ टू एक्सेप्टर है वो है पीईपी, फॉस्फोइनोल पायरुवेट, जो सी ओ टू को रिसीव करेगा और ये कन्वर्ट हो जाएगा किसमें? ऑक्सैलोएसिटिक एसिड में। और यहां पर एंजाइम भी आप जानते हो बेटा कौन सा होता है? पैपकेज, फॉस्फोइनोल पायरुवेट कार्बोक्सिलेज। ओके, तो इसने पूछा क्या है? CO, primary acceptor of CO2। तो यहाँ सिंपल सा आंसर हो जाएगा आपका पीईपी, जिसमें कितने कार्बन होते हैं? थ्री कार्बन, और ये फोर कार्बन कंपाउंड बनता है। तो और answer is phosphoenol pyruvate. Okay, next question, which of the following hormone increase the yield of sugar cane? बिल्कुल आपके हार्मोन वाले चैप्टर से क्वेश्चन है। शुगर केन से आपको अगर ज्यादा प्रोडक्शन लेना है, यील्ड अगर ज्यादा ऑब्टेन करनी है, तो ऑब्वियसली आपको उसके स्टेम की लेंथ को क्या करना होगा? इंक्रीज करना होगा। और स्टेम लेंथ को इंक्रीज करना है तो कौन से हार्मोन का एक्सोजेनस यूज करेंगे अपन? Gibberellin, also called the bolting hormone. तो जिब्रेलिन इसमें यहाँ सीधा आंसर चला जाएगा, gibberellin. Okay, next question, the structure formed by triple fusion. बेटा सब जानते हो जो एंजियोस्पर्म होता है उसका एक एक्सक्लूसिव कैरेक्टर है डबल फर्टिलाइजेशन, जिसमें दो प्रोसेस होंगे, एक तो है सिनगेमी और दूसरा होता है ट्रिपल फ्यूजन। सिनगेमी का मतलब जाइगोट फॉर्मेशन, वेरी सिंपल। सिनगेमी में, अ, जो ट्रिपल, इसके बाद जो ट्रिपल फ्यूजन है उस ट्रिपल फ्यूजन में किसका फॉर्मेशन होना है? एंडोस्पर्म का। तो यहां पर गैमेट आएगा एन और जो सेकेंडरी न्यूक्लियस है टू एन, तो यहां पर कंडीशन क्या हो जाएगी? Three N, formation of endosperm. तो इसने सिंपल पूछा है, तो ये हो गया fusion is endosperm. Okay, next question, perisperm found in, direct question है। पेरिस्पर्म का मतलब क्या होता है बेटा? कई बार कुछ कंडीशन में जो सीड है उसमें न्यूसिलस का कुछ पोर्शन रिमेनिंग रह जाता है, किसमें? सीड में, तो उसी को बोलते हैं अपन पेरिस्पर्म। तो पेरिस्पर्म <coughs> का जो एग्जांपल है, सॉरी, वो कौन है? Black pepper. Okay, which of the following habitat plant have sunken stomata? Sunken stomata मतलब होता है जो बेटा छुपे हुए होते हैं, अंदर की तरफ धसे हुए होते हैं, जो ट्रांसपीरेशन की रेट को क्या करेंगे? कम करेंगे। तो सनकिन स्टोमेटा किसका करेक्टर हो जाएगा? जीरोफाइट्स का। जैसे आपका जीरोफाइट प्लांट में एलोय हो गया, कैक्टस वगैरह हो गए, तो यहां पर स्टोमेटा क्या होंगे? सनकिन। बिल्कुल सिंपल क्वेश्चन है, तो यहां आप देखो कि कौन से आंसर पे जाओगे, xerophyte. Next, which of the following is biomagnifying substance? Ecology से क्वेश्चन आ गया बेटा। बायोमैग्निफाइंग सब्सटेंस कौन है? डीडीटी।
जो हर एक लेवल पर क्या हो, जा, हो जाता है, डिपॉजिट होता जाएगा। ओके, और जो हायर ट्रॉपिक लेवल उसमें उसका कंसंट्रेशन और ज्यादा हो जाता है। तो यहाँ पर डायरेक्ट क्वेश्चन और डायरेक्ट आंसर डीडीटी। ओके, तो ये आपके क्वेश्चंस हो गए। एक क्वेश्चन और है, ये जेनेटिक्स का है, डायरेक्ट स्टेटमेंट पूछा है, dominant and recessive trait of seed colour respectively पूछा है। तो डोमिनेंट और रिसेसिव बताने हैं आपको। डोमिनेंट कौन सा है? येलो, और जो सीड कलर है उसने बात की है रिसेसिव की, तो रिसेसिव में कौन आ जाएगा बेटा? ग्रीन आ जाएगा। तो आंसर क्या हो जाएगा? First. How many biodiversity hotspot are there in the world? World की बात की है, टोटल वर्ल्ड में कितने हॉट स्पॉट है बायोडाइवर्सिटी हॉट स्पॉट, ये डेटा आपको याद है 34। In how many year flowers are produced in plant Strobilanthes kunthiana? Direct embryology का क्वेश्चन है बेटा। इसमें फ्लावरिंग होती है कितने साल में? 12 साल में, 12 ईयर। याद करने का था डायरेक्ट, तो सीधा इसने क्वेश्चन पूछ लिया। Answer is second. Pyramids of energy is, याद रखना बेटा एनर्जी के पिरामिड हमेशा क्या होते हैं? सीधे होते हैं, up right. Examples of ciliated protozoans, protozoa की आपने बात करनी है, डाइवर्सिटी में पढ़ा है आपने, जो प्रोटोजोवंस हैं किसके एग्जांपल्स आ जाते हैं? प्रोटिस्टा के। तो प्रोटिस्टा में जो प्रोटोजोवंस है उनको अलग अलग ग्रुप में डिवाइड किया गया है, amoeboid, ciliated, flagellated and sporozoans. तो सिलिएटेड जो प्रोटोजोवन है जिनमें सीलिया प्रेजेंट होती है, उसका जो एग्जाम्पल दे रखा है वो कौन है? Paramecium. It consist many cilia जो एक्टिव मूवमेंट में क्या करेंगी? हेल्प करेंगे। तो यहाँ आंसर हो जाएगा आपका थर्ड। ओके, तो अब ये आगे के क्वेश्चन है जूलॉजी के। ओके, तो यहां तक मैंने आपको क्वेश्चन सॉल्व करवा दिए। ऑल द Best बेटा।
हेलो स्टूडेंट्स, मैं डॉक्टर आयुष पारिक और आज हम लोग डिस्कस करने वाले हैं STSE का पेपर जो 18 दिसंबर 2022 को, यानी कि आज ही जो पेपर हुआ है उसका सॉल्यूशन हम लोग यहाँ पर देखेंगे। बहुत ही आसान और एनसीईआरटी बेस्ड ये पेपर था। 77 नंबर का क्वेश्चन इसने क्या पूछा है कि कोरल किसको बिलोंग करते हैं। तो अगर हम लोग देखें जो कोरल है जो कि पॉलिप फॉर्म है एक तरह से, और जो सिसाइल होते हैं जिनकी बॉडी सिलेंड्रिकल होती है, और कोरल का फाइलम अगर हम यहां पर बात करें तो कोरल बिलोंग करेगा फाइलम सिलेंट्रेटा को। ठीक है, किसको बिलोंग करेगा? फाइलम सिलेंट्रेटा को कोरल्स बिलोंग करेंगे। और ये जो कोरल्स हैं इनसे रिलेटेड ये बात भी आपको पता होगी कि इनके जो डिपॉजिट्स होते हैं एक्सोस्केलेटन के, कैल्शियम कार्बोनेट के, वो कोरल रीफ का भी फॉर्मेशन करते हैं, जो कि बहुत सारे एक्वेटिक एनिमल्स का घर की तरह होता है और बहुत मेजर बायोडाइवर्सिटी वहां पर ओशियनिक देखने को हमें मिलती है। ठीक है, तो इस क्वेश्चन के अकॉर्डिंग कोरल किसको बिलोंग करते हैं, फाइलम क्या हो जाएगा, सिलेंट्रेटा, जिसे हम निडेरिया भी कहते हैं नाइडोब्लास्ट की प्रेजेंस के कारण। चलिए नेक्स्ट, Major site for the synthesis of lipid in eukaryotic cell, यानी कि लिपिड निर्माण की जो मुख्य, अ, जो साइट है कि भाई सेल में लिपिड फॉर्मेशन कहां होता है, तो देखिए लिपिड फॉर्मेशन कहां पर होगा सेल के अंदर, ये जो है ना स्मूथ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, यहां पर लिपिड का फॉर्मेशन होता है, लिपिड सिंथेसिस की मेजर साइट होती है सेल के अंदर। और वहीं अगर हम लोग बात करें रफ एंडोप्लाज्मिक रेटिकुलम, तो जो रफ वाली है वहां पर वो साइट किसकी हो जाएगी, प्रोटीन सिंथेसिस की। तो इसने किससे रिलेटेड पूछा है, लिपिड से रिलेटेड पूछा है, इसलिए आंसर इसमें क्या हो जाएगा, smooth endoplasmic reticulum. Next question की तरफ चलते हैं। देखिए, which division occurs during gametogenesis, gametogenesis in animals, यानी कि गैमेटोजेनेसिस के दौरान कौन सा सेल डिवीजन होता है। तो देखिए गैमेटोजेनेसिस का मतलब क्या हो गया, गैमेटोजेनेसिस का मतलब हो गया फॉर्मेशन ऑफ गैमेट्स, जो कि गोनेड्स के अंदर होता है। गैमेट्स में जो पेरेंट डिप्लॉइड सेल है वो हैप्लॉइड सेल में चेंज हो जाती है, और डिप्लॉइड को हैप्लॉइड में चेंज करने के लिए कौन सा सेल डिवीजन होता है स्टूडेंट, मियोसिस, ठीक है ना। तो इसलिए आंसर कौन सा हो जाएगा 79 में, फोर्थ ऑप्शन पे हमें मियोसिस मिल जाता है, इसलिए मियोसिस आंसर जो है वो इसका हो जाएगा। आगे क्वेश्चन पे चलते हैं। 80 नंबर का क्वेश्चन जो है ये पूछना चाह रहा है कि जो वॉल्यूम लंग्स के अंदर रह जाती है फोर्सिबल एक्सपिरेशन के बाद, यानी कि अगर कोई व्यक्ति फोर्सफुली सांस ले तो भी जो एयर उसके लंग्स में रह गई, जिसे वो कैसे भी करके अपने लंग्स से बाहर नहीं निकाल सकता, उसके बारे में पूछ रहा है आपसे। तो वो देखिए कौन सी है, सब लोग जानते हैं कि उसे हम क्या बुलाते हैं, रेजिडुअल वॉल्यूम बुलाते हैं, जो कि हमेशा लंग्स के अंदर रह जाती है। टाइडल वॉल्यूम नॉर्मल जो एक्सचेंज में करते हैं 500 ml, inspiratory reserve volume, tidal volume के अलावा अगर हम लोग फोर्सफुल इंस्पिरेशन करें तो हम कितनी एक्स्ट्रा एयर ले सकते हैं, वो क्या हो गई यहाँ पे आईआरवी। और एक्सपायरेटरी रिजर्व वॉल्यूम कौन सी हो गई कि अगर हम फोर्सफुल एक्सपायरेशन करें तो टाइडल वॉल्यूम के अलावा हम और कितनी बाहर निकाल सकते हैं, तो वो ईआरवी। पर जिसे हम लोग नहीं निकाल सकते वो कौन सी है, रेजिडुअल वॉल्यूम। चलिए next, which of the following gland secrete melatonin hormone. तो देखिए मेलाटोनिन जो सीक्रेशन है वो पीनियल ग्लैंड का फंक्शन होता है। पीनियल ग्लैंड जो कि dorsal side of fore brain पे पाई जाती है, वो ही किसका सीक्रेशन करती है, मेलाटोनिन हार्मोन का। तो इसलिए यहां पर हमें आंसर कहां मिल जाएगा, थर्ड ऑप्शन पे इसका आंसर हमें मिल जाएगा कि पीनियल ग्लैंड जो है वो किसका सीक्रेशन करती है, मेलाटोनिन हार्मोन का। आगे चलते हैं।
देखिए main hormone secreted by corpus luteum, corpus luteum के द्वारा मेन हार्मोन कौन सा सीक्रेट किया जाता है? इसने मेन पूछ लिया क्योंकि अगर मेन नहीं पूछता तो भी खैर इसमें तो आंसर सेकंड नंबर का प्रोजेस्ट्रॉन ही जाएगा। कॉर्पस ल्यूटियम से प्रोजेस्ट्रॉन और ईस्ट्रोजन दोनों सीक्रेट होते हैं और रिलैक्सिन भी सीक्रेट होता है, बट मेन पूछा है तो फिर प्रोजेस्ट्रॉन सीक्रेशन जो है वो मेन माना जाता है कॉर्पस ल्यूटियम का, इसलिए आंसर यहाँ पे क्या चला जाएगा, प्रोजेस्ट्रॉन। प्रोलैक्टिन हार्मोन जो है ये तो पिट्यूटरी ग्लैंड से हो गया, मिल्क वाला, एल्डोस्टेरोन एड्रिनल ग्लैंड से हो गया और टेस्टोस्टेरोन गोनेड से हो गया। तो इसलिए यहाँ पर मेन हार्मोन के हिसाब से आंसर कौन सा चला गया, second option is the correct answer. आगे चलते हैं। देखिए expression of traits of both parents in F one generation, यानी कि एफ वन जनरेशन में जब दोनों पेरेंट्स के ट्रेट का जब एक्सप्रेशन होता है तो इस फिनोमिना को क्या कहेंगे? तो देखिए इस फिनोमिना को कहा जाता है कोडोमिनेंस, जब दोनों पेरेंट्स के ट्रेट एक्सप्रेस होते हैं। और अगर यहां पर हम बात करें तो ये एक तरह का एक्सेप्शन भी है। किसका एक्सेप्शन है ये? मेंडल के डोमिनेंट वाला जो लॉ है, लॉ ऑफ डोमिनेंस, उसका एक एक्सेप्शन भी है, इनकम्प्लीट डोमिनेंस और कोडोमिनेंस। और कोडोमिनेंस के हम एग्जाम्पल की बात करें तो जो ब्लड ग्रुप होते हैं वो किसके एग्जाम्पल हैं? कोडोमिनेंस के हैं, जिसमें ए और B, A B blood group जो है वो आता है, ठीक है। तो इसलिए ट्रेट ऑफ बोथ पेरेंट्स अगर एफ वन जनरेशन में होंगे तो इसका आंसर क्या चला जाएगा, कोडोमिनेंस। नेक्स्ट पे चलते हैं। Name the bond when, uh, name the bond when two nucleotides links to form a dinucleotide. तो डाइन्यूक्लियोटाइड के बीच में कौन सा बॉन्ड होता है, जब दो न्यूक्लियोटाइड आपस में जुड़ करके कौन से बॉन्ड से जुड़ती हैं और किसका फॉर्मेशन होता है, डाइन्यूक्लियोटाइड का, ठीक है। तो देखिए वो जो बॉन्ड होता है वो होता है फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड। कौन सा बॉन्ड होता है? फॉस्फोडाइएस्टर बॉन्ड। तो इसलिए 84 में आंसर कौन सा चला जाएगा, first option is the correct answer. Example of lymphoid organ पूछा है स्टूडेंट्स, तो यहां पर आप देखिए लीवर, स्टोमक, पैनक्रियाज, ये तो लिम्फॉइड ऑर्गन के एग्जाम्पल है नहीं, पर हमें सीधा आंसर मिल जाता है थर्ड नंबर पर कि जो स्प्लीन है वो किसका एग्जाम्पल है यहाँ पे, लिम्फॉइड ऑर्गन का। स्प्लीन हो गया, थाइमस ग्लैंड हो गई, ये सब किसके एग्जाम्पल्स हैं, लिम्फॉइड ऑर्गन्स के, ठीक है। आगे चलते हैं। Micro organism by which citric acid is commercially and industrially produced, यानी कमर्शियली और इंडस्ट्रियली सिट्रिक एसिड का फॉर्मेशन किसके थ्रू होता है? तो देखिए यहां पर सीधा आंसर हमें मिल जाता है एस्परजिलस नाइगर जो है ये किसका फॉर्मेशन करती है, सिट्रिक एसिड का।
अब देखिए इसमें पूछा जा रहा है which type of protein gene cry control the corn borer. Corn borer एक इंसेक्ट है और उसे कंट्रोल करने के लिए हमें क्राई प्रोटीन बनवाना होता है, तो इसीलिए यहाँ पर जो इंसर्शन होता है जीन का वो कौन सा होता है, फर्स्ट एबी, ठीक है, कौन सा होगा, फर्स्ट एबी। तो सेकंड आंसर जो है उसमें आपका करेक्ट ऑप्शन है। आगे चलते हैं। Mating between male and female animals of two different related species, यानी कि जो अलग-अलग स्पीशीज के मेंबर्स के बीच में जो मेटिंग होती है उसे हम क्या कहते हैं, तो इस, उसे हम लोग स्टूडेंट्स कहते हैं इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन, ठीक है, जिसका एग्जांपल म्यूल भी हो गया, ठीक है ना, आपने पढ़ा भी होगा एनसीईआरटी में भी ये है कि दो अलग-अलग स्पीशीज के बीच में अगर मीटिंग हो रही है, पर वो स्पीशीज ऐसा भी नहीं है कि बिल्कुल ही अनरिलेटेड होनी चाहिए, रिलेटेड होनी चाहिए पर स्पीशीज अलग होनी चाहिए, उनके मेंबर्स के बीच में होने वाली मीटिंग क्या कहलाएगी, इंटर स्पेसिफिक हाइब्रिडाइजेशन। आगे चलते हैं। देखिए ट्रॉफिक लेवल पर जब कंसंट्रेशन बढ़ती जाती है किसी चीज की, तो ये जो फिनोमिना है इसे हम जानते हैं बायोमैग्निफिकेशन के नाम से। हर ट्रॉफिक जिसका डीडीटी वाला जो एग्जांपल है कि बर्ड्स में आता है और वो सब ट्रॉफिक लेवल पर अगर आगे किसी टॉक्सिक की कंसंट्रेशन बढ़ती जाएगी तो ये प्रोसेस कहलाएगा बायोमैग्निफिकेशन। 89 नंबर का क्वेश्चन, नेक्स्ट पे चलते हैं। ये भी बिल्कुल एकदम स्ट्रेट क्वेश्चन है कि मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल जो है वो किससे रिलेटेड है। तो अगर हम मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल की बात करें तो देखिए जो ओजोन लेयर था उसके प्रोटेक्शन को लेकर के जो कंट्रीज के बीच में एक तरह का प्रोटोकॉल यूएन के द्वारा, अ, आता है, तो वो हम कौन सा देख सकते हैं कि वो कौन सा है, मॉन्ट्रियल प्रोटोकॉल। तो किसके लिए है वो, प्रोटेक्शन ऑफ ओजोन लेयर के लिए। तो आंसर इसमें कौन सा हो जाएगा, फोर्थ ऑप्शन। तो ये कुछ क्वेश्चंस थे जूलॉजी के, तो उसको हम लोगों ने डिस्कस किया और इसमें ज्यादातर क्वेश्चन एकदम फ्लैट थे जिनका आंसर एग्जैक्टली, अ, जो ऑप्शन है वो दे रखा था। तो उम्मीद है कि आप सभी का पेपर बहुत अच्छा गया होगा। धन्यवाद।
बच्चों बिल्कुल बच्चों welcome, myself Pradeep Takati, mathematics CLC Sikar. बच्चों आज अपना जो एनटीएसई का पेपर हुआ है इसके अंदर मैथमेटिक्स सेक्शन जो हमारे पास है उसको बच्चों अपन स्टार्ट कर दें, ठीक है ना। 61 से लेकर 90 तक के 30 क्वेश्चन है बच्चों को अपन स्पेशली स्टार्ट करते हैं, ठीक है। So let's start. First problem बेटा, तो अपने पास सेट यू दे रखा है बेटा और अपने पास सेट ए दे रखा है, सेट बच्चों बी दे रखा है, ठीक है ना। Then A union B dash, तो बच्चों ए यूनियन बी हमारे पास यहाँ से कितना बनेगा देखिएगा बच्चों, ए यूनियन बी हमारे पास बन जाएगा 1 2 3 4 6 और बेटा 8। तो बेटा इसका ए यूनियन बी डैश, इसका बेटा इन डैश, ये हमारे पास क्या है बोलो बेटा, इसको छोड़ करके ना तो 5 7 और बेटा 9, ठीक है। और बेटा ए माइनस का B, what is A minus B बेटा, A minus B, A minus B will be, थ्री वन, ठीक है बेटा। तो अब इसका dash A minus B dash यहाँ से क्या है बेटा, और उसका इसका साइन बेटा, तो पांच सात में आ जाएगा, ठीक है ना। तो first answer will be correct. Next a market से, ठीक है ना। तो बेटा अपने पास क्या है, ये दो ग्रुप्स हैं, इट कंटेंट 720 और बेटा इट कंटेंट्स 450 बेटा, ठीक है ना। सेट ए सेट बी बेटा, ठीक है ना। तो बेटा ये निकालना है, ठीक है। तो अपने पास क्या जाएगा बोलो, N of A, sorry N of A union B बच्चों हमारे पास क्या होता है भाई, N of A plus N of B और माइनस का N of A intersection B बेटा, ठीक है ना। अब इसको ऐड करके अपन देखेंगे बेटा अपने पास 170 आ जाएगा, ठीक है ना, 170। बेटा इसका ग्राफ हम बनाए तो बेटा मेरे पास इससे ग्राफ बनेगा ये, यहाँ पे जीरो और बेटा यहाँ पे ये बन गया, ठीक है ना। तो ये इसके रेंज आ गया, ठीक है। नेक्स्ट तो टेन एक्स अपने पास ये है, तो अपन इसका कोस एक्स निकाल लेंगे। कोस एक्स हमारे पास क्या है बताओ, थ्री बाई फाइव आएगा, ठीक है ना। थ्री क्वाड्रेंट कौन सा है, सेकंड है, तो थर्ड है तो नेगेटिव हो जाएगा। अब मेरे पास कोस एक्स मेरे पास क्या होता है भाई, two cos square x by two minus का वन बेटा, है ना। तो मेरे पास बच्चों मेरे पास ये क्या बन गया, सॉरी ये फोर अपॉन फाइव आएगा ना, फोर अपॉन फाइव। तो बेटा अपने पास two cos square x by two बच्चों यहाँ पे आ जाएगा वन बाई फाइव, है ना। So this implies cos square x by two बच्चों आ जाएगा वन बाई टेन, ठीक है ना। तो बेटा आप इसको निकालेंगे वन बाई माइनस का वन बाई रूट टेन, ठीक है ना। Option D will be correct. 65, if the length बेटा उनके ना लेंथ ऑफ आर्क्स बराबर है तो बेटा उनके रेशियो में आ जाएंगे, ठीक है ना। तो रेडियस के रेशियो बच्चों आपके पास आ जाएंगे, रेडियस के ratio will be in the angle ratio, ठीक है ना। तो 22 13। नेक्स्ट बेटा दिस इज 5 आइटा, दिस इज 2 आइटा, तो 6 आइटा, और बेटा ये दिस इज 3 आइटा तो 6 आइटा, है ना। तो 17 iota will be the answer, 17 iota, ठीक है। नेक्स्ट पे नंबर ऑफ कोड्स, ठीक है ना। तो बेटा कोड्स तो 11 C two, 11 C two will be 55, है ना। तो ऑप्शन बी सही है। The sum of odd integers from this one बेटा, तो आपके पास क्या 1 3 5 अप टू 2001 बेटा, ठीक है ना। So exactly we have 1001 terms, तो बाई 2 2 प्लस 1000 माइनस 1 इंटू 2 बेटा, तो कैंसिल आउट। अब बेटा इसको इससे अपन इंटू कर देंगे अपन, ठीक है ना, सॉरी है ना, 1001 माइनस 1, ठीक है। बड़ा इंटू करने मेरे पास ये आंसर आएगा, ठीक है ना, C answer will be correct. Next the equation will passing through perpendicular है ना, तो x सॉरी टू वाई बराबर x प्लस का 3, तो बड़ा इसका स्लोप क्या बन गया, इसका स्लोप बेटा बन गया वन बाई टू, तो स्लोप उसका क्या बनेगा माइनस का 2, तो minus two slope and point pass कहां से करा वन को माइनस टू से, तो y माइनस वाई वन, तो y प्लस का 2 बराबर माइनस का 2 इंटू एक्स माइनस 1 बेटा, तो y प्लस का 2 इक्वल्स टू माइनस का टू एक्स एंड प्लस का 2 बेटा, है ना। तो y equals to minus two x, option number 1 will be correct, ठीक है, yes good. The centroid of this one बेटा, तो सेंट्रोइड तुम्हारे पास दे रखा है, सेंट्रोइड बेटा वन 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 दे रखा है बेटा, एक वर्टेक्स का दिया आपके पास three minus five and seven, second vertex बेटा दिया माइनस वन सेवन एंड माइनस का सिक्स बच्चों, ठीक है ना। अपन बच्चों जानते हैं कि x one plus x two plus x three by three that will be the centroid x coordinate. तो बच्चों यहां से क्या आएगा बोलो भाई, ये बेटा आपको वन आ जाएगा, ठीक है ना, और बेटा ये आ जाएगा आपके पास फाइव तो टू, तो बेटा ये वन आ जाएगा, तो वन तो बेटा टू आ जाएगा, ठीक है ना। तो option fourth will be correct. Next पे आ जाओ। तो आप जानते हैं यार ये मेरे पास क्या होता है, n into n plus one two n plus one by six into बेटा एन क्यूब, है ना। तो बेटा ratio will be one by three. तो इस सवाल का आंसर क्या बन गया, one by three, option D will be correct. Two students A and B are appeared in the examination, the probability of, है ना बेटा, प्रोबेबिलिटी ऑफ ए हमारे पास क्या है, that is zero point zero पांच, प्रोबेबिलिटी ऑफ बी हमारे पास क्या है बेटा, वो अपने पास zero point one zero, and probability of A intersection B बेटा अपने पास क्या जीरो पॉइंट जीरो टू बेटा। तो अपन probability of A union B बेटा अपन निकाल लेंगे, तो वो मेरे पास क्या आएगा बोलो, फिफ्टीन पॉइंट फिफ्टीन माइनस का टू, तो बेटा पॉइंट जीरो थ्री आ जाएगा, ठीक है ना। तो probability of A union B dash that will be point eight seven ना। This is the probability that neither A will pass nor B will pass, ठीक है ना। तो ऑप्शन फर्स्ट, ऑप्शन बेटा फर्स्ट विल बी करेक्ट। थोड़ा अपने पास ये फंक्शन क्या अभी सेल्फ इनवर्स है बेटा, तो एफ ऑफ एक्स हमारे पास एक्स आ जाएगा, ठीक है ना। थोड़ा ये अपने पास क्या है, पाई बाई सिक्स है, तो pi by six into two बेटा, तो ये बन गया pi by three. Cos pi by three बच्चों क्या होता है, वन बाई टू, तो वन बाई टू इंटू टू बेटा तो वन, तो टेन इनवर्स वन बच जाएगा। टेन इनवर्स वन हमारे पास क्या होता है बोलो बेटा, पाई बाई फोर, तो D C will be correct. अब बेटा ए इंटू बी निकालना अपने को, तो ए मेरे पास क्या है, माइनस का two four five into B बेटा मेरे पास क्या है, वन थ्री माइनस का सिक्स, तो बेटा इधर से क्या है बोलो भाई, माइनस का टू सिक्स ट्वेल्व बेटा, ठीक है ना। बेटा ट्रांसपोज में लेंगे तो अपन तो हमारे पास ये आ जाएगा आंसर, ठीक है ना। ट्रांसपोज के अंदर इसको लेंगे अपन, माइनस का टू माइनस का सिक्स और बेटा ट्वेल्व है ना। ट्रांसपोज में बेटा तो ये नीचे आ जाएगा, ठीक है ना, ये आ जाएगा, पहला आंसर सही है। The value of the determinant बेटा, तो इसमें अपन क्या कर लेंगे ना, जैसे मान लीजिए मैंने बच्चों ए को वन ले लिया, बी को मैंने वन ले लिया, सी को बेटा मैंने वन ले लिया, ठीक है। अब इसको कैलकुलेट कर लेंगे अपन यार, तो two one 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 two two one one two बेटा, ठीक है ना। अब इसको बेटा कैलकुलेट कर लीजिए आप, क्या है बताओ आपके पास यहाँ से बेटा आ जाएगा टू इंटू ये गया ये गया फोर माइनस का टू, तो टू माइनस का वन इंटू बेटा ये गया ये गया, तो टू माइनस का टू जीरो, ये भी गया बेटा, तो ये गया, तो जीरो जाएगा बेटा उससे तो ना। बेटा वन से क्या है बताओ, वन से बेटा ये गया ये गया, तो वन माइनस का टू तो माइनस का वन बेटा, तो आ जाएगा अपने पास थ्री आ जाएगा बेटा। थ्री कब आएगा बताओ, ये थ्री एबीसी से आएगा बेटा ना, तो three ABC will be the answer, three ABC will be the answer.
बेटा ये डायरेक्ट रिजल्ट आपके पास क्या होता है, determinant of A to the power N minus one होता है बेटा, तो determinant of A to the power two आ जाएगा, ठीक है ना, option number B will be correct, ठीक है। डी अपॉन डी एक्स निकालना बेटा, तो D x upon D T यहाँ से क्या आएगा बताओ, ये बच्चों आएगा टू ए टी आएगा, और D Y upon D T बच्चों यहाँ से क्या आएगा बोलो भाई, टू ए बच्चों आएगा, तो डिवाइड कर दो बस, तो two A upon D upon D X बच्चों यहाँ से क्या आएगा बताओ भाई, D Y upon D X बच्चों यहाँ से क्या आएगा बताओ, D Y by D T that is two A upon D X upon D T two A T, तो one by T will be the answer, one by T will be the answer. If the radius बेटा, तो अपने पास क्या होता है भाई, एरिया क्या होता है बोलो भाई, पाई आर स्क्वायर, तो D A upon D T that will be pi into two R into D R upon D T बेटा। अब मेरे पास आर का मान क्या ट्वेंटी, तो बेटा ट्वेंटी इंटू थ्री सिक्सटी पाई जाएगा ना, सिक्सटी पाई, सिक्सटी पाई है ना। तो मैक्सिमम बेटा, तो ये मेरे पास क्या होता है भाई, माइनस रूट टू से लेके बेटा रूट टू मेरी करेगा, तो मैक्सिमम वैल्यू उसकी क्या बन गई, रूट टू बन गई। इसको बेटा अलग अलग डिवाइड कर दीजिए आप, so two into integration of sec square x d x minus three into tan x into sec x और डी एक्स बेटा, तो two into tan x minus का three into sec x plus का सी कॉन्स्टेंट है ना, तो टू टेन एक्स माइनस का थ्री सेक एक्स प्लस का सी कॉन्स्टेंट, ठीक है, पहला सही बेटा। बेटा ये अपन क्या है प्रॉपर्टी फोर लगाएं बेटा अपने पास पाई फोर आंसर आएगा, ठीक है ना, प्रॉपर्टी फोर से। The area of the region बेटा, तो अपने पास क्या अभी बोलो बेटा, y equals to x square है ना, तो बेटा अपने पास एक्स स्क्वायर ग्राफ ऐसा बन जाएगा, ठीक है ना, स्क्वायर ग्राफ बेटा ये बन गया, and the line y equals to four बेटा ये लाइन है ना, तो बेटा आपने वो ये एरिया निकालना बस इसका, तो y इक्वल्स टू फोर बेटा ये अपने पास क्या बनेगा बताओ, <clears throat> है ना बेटा, ये बन गया अपने पास, एंड द लाइन अपने पास क्या है, y इक्वल्स टू फोर है क्या, ठीक है बेटा, y इक्वल्स टू फोर अपने पास आ गया, ठीक है ना। तो बस अपने बच्चों ये आंसर निकालना, ये वाला पार्ट का आंसर निकालना, ये वाला पार्ट, ठीक है ना। तो बस एक पार्ट का निकालेंगे अपन बेटा, जिस जीरो से लेके चार, और बेटा इसके लिए x डी वाई, x इसका क्या है बताओ बेटा, और रूट वाई डी वाई, उसको टू से इंटू कर दूंगा बेटा मैं, तो टू इंटू रूट वाई का क्या बनेगा, y power three by two अपन बेटा थ्री बाई टू, और जीरो से लेके फोर, ये बेटा मेरे पास बन गया फोर बाई थ्री, और बेटा यहाँ पे बन गया चार, तो चार मेरे पास क्या बेटा टू पावर टू, इसका पावर थ्री बाई टू, ये बेटा इससे कैंसिल आउट हो गया है ना, तो एट, तो बेटा थर्टी टू बाई थ्री आएगा ना, थर्टी टू बाई थ्री आंसर आ गया, ठीक है। नेक्स्ट बेटा, तो बेटा इसको सोल्व कर लीजिए अपन, D Y upon D X हमारे पास क्या बोलो, माइनस का four x into y square है क्या, तो बेटा इसको अपन यहाँ पे नीचे लेंगे यार, तो D Y upon Y square बराबर माइनस का फोर एक्स डी एक्स, बेटा इसका इंटीग्रेशन कर दो, तो इसका इंटीग्रेशन मेरे पास आएगा माइनस का वन अपॉन वाई, और बच्चों इसका क्या आएगा बोलो भाई, माइनस का four x square by टू प्लस का कांस्टेंट बेटा, ठीक है ना। ये टू से टू कैंसिल आउट हो गया, तो बच्चों इसको अपन बैलेंस यहाँ से कर लें तो मेरे पास वन अपॉन वाई क्या बन गया बताओ, वन अपॉन वाई बच्चों बन जाएगा टू एक्स स्क्वायर प्लस का कांस्टेंट, ठीक है। अब बेटा मेरे पास y का मान वन है जब x का मान जीरो बेटा, तो इस c का मान मेरे पास बन गया वन, तो बेटा मेरे पास वन अपॉन वाई बन गया टू एक्स स्क्वायर प्लस का वन बेटा, ठीक है ना। तो y बच्चों बन जाएगा one upon two x square plus का वन, बी सही है, ठीक है। तो बेटा अपने पास a vector minus b vector निकालना अपने को, तो ये मेरे पास क्या होता है बोलो भाई, under root of a vector minus का b vector dot a vector minus का बी वेक्टर बेटा, ठीक है। तो मेरे पास ये कितना है बताओ भाई, under root of a vector के मोड का square minus a vector dot b vector minus b vector dot a vector और प्लस बच्चों बी वेक्टर के मोड के मोड का स्क्वायर। अब बेटा ए वेक्टर मेरे पास क्या बोलो भाई, दो है क्या, तो ये बन गया चार प्लस बी वेक्टर मेरे पास क्या है तीन, तो बेटा नौ माइनस ए डॉट बी मेरे पास क्या है चार, तो बेटा आठ बन गया ना, तो थर्टीन माइनस का एट रूट फाइव बन गया, तो रूट फाइव will be आंसर बेटा, तो first answer will be correct. Next पे आ जाओ, तो बेटा a vector cross b vector, a vector cross b vector मेरे पास क्या होता है, ए वेक्टर का मोड इंटू बी वेक्टर का मोड इंटू बच्चों साइन साइन थीटा इंटू बेटा एन कैप। तो बेटा मेरे पास ये क्या बोलो भाई, ए वेक्टर का मोड मेरे पास तीन है, ये रूट टू बाई थ्री है इंटू बच्चों उसने बोला यूनिट वेक्टर कब बनेगा भैया ना, बेटा ये कैंसिल हो गया, तो साइन थीटा इंटू बेटा एन कैप, तो ये वन होना चाहिए बेटा, तो sine theta one by root two कब आएगा, जब थीटा मान क्या पाई फोर आ जाए, तो बेटा बी आंसर सही है। The distance of this point बेटा इसको आप बना लीजिए पहले, ये क्या बनेगा सिक्स सिक्स एक्स माइनस का थ्री वाई प्लस का टू जेड सॉरी प्लस का टू जेड माइनस का फोर इक्वल टू बेटा जीरो है ना। पॉइंट क्या आपके पास टू फाइव थ्री से क्या, तो बेटा बारह माइनस पंद्रह माइनस का सिक्स माइनस का फोर अपन बेटा under root of thirty six plus का नाइन प्लस का बेटा फोर। तो बेटा मेरे पास ये क्या बन गया, इसका मोड लगाना होता अपने को, ठीक है ना। तो बच्चों ये मेरे पास क्या बनेगा बताऊं बेटा, दस ट्वेंटी फाइव ट्वेंटी फाइव में से बेटा ये आपके पास गया तो सो थर्टीन बाई सेवन बच्चों आंसर आ गया, थर्टीन बाई सेवन ना, thirteen by seven with answer. Next पे आ जाओ, the equation of plane passing through बेटा दिस वन, तो बेटा पहले आपको दोनों को ना थ्री एक्स माइनस का वाई प्लस का टू जेड माइनस का फोर प्लस का lambda into x plus y plus z minus one equal to zero बेटा। अब इसको पास करा दो बस यहाँ से वन वन जीरो से, थोड़ा वन वन जीरो से पास कराएंगे तो अपने पास क्या जाएगा, थ्री माइनस का वन माइनस का फोर प्लस का lambda into one plus one minus का वन इक्वल टू बेटा जीरो है ना, ये से कैंसिल आउट हो गया बेटा। ये मेरे पास क्या बन गया भाई, माइनस का पांच, तो लेमडा बच्चों आपके पास बन गया टू, लेमडा बच्चों टू बन गया तो मेरे पास ये क्या अभी पांच एक्स बेटा आंसर जाएगा, पांच एक्स वाला पांच एक्स और वाई वाला क्या आ जाएगा बेटा, माइनस का वाई तो प्लस का बेटा वाई, है ना, तो बेटा ये आंसर हो जाएगा, ठीक है ना, ये आंसर सही है। द डायरेक्शन को बेटा एक्स एक्स बेटा तो वन वन जीरो होती है, ठीक है ना बेटा। टू चिल्ड्रंस, ठीक है ना, it is no that at least one is boy बेटा, तो या तो गर्ल्स बॉय या बेटा बॉय गर्ल्स या बेटा बॉयज बॉयज, ठीक है ना। अब बेटा इसमें दोनों बॉयज होने चांस क्या बताओ भाई, एक बटा तीन हो गया तो one by three will answer, ठीक है। ये बेटा आपके पास पेपर था, आई होप आपका बहुत अच्छा पेपर बच्चा हुआ होगा, ठीक है ना। थैंक यू, जय CLC बच्चों।